जय हिंद दोस्तों, आज बात करते हैं आपके मेन सेफ स्कोर। पिछले साल देखिए, एक अच्छा और इंटेलिजेंट स्टूडेंट वही होता है जो बैक रिकॉर्ड, ट्रैक रिकॉर्ड देखते हुए चलता है। समझ रहे हैं आप? जैसे हम लोग कोई इन्वेस्टिगेशन करते हैं या फिर कोई भी चीज़ करते हैं तो पहले देखते हैं कि कहाँ से चीज़ें शुरू हुई थी। तो यही चीज़ आपको बतानी है कि जो आप पिछली भर्ती आई है उसका ट्रैक रिकॉर्ड देखो, देखो कि उसमें कितने कट ऑफ बने हैं, क्या चीज़ें हैं। मैं जानता हूँ कि अभी एग्ज़ाम का कोई डेट नहीं आया है, कुछ भी नहीं आया है, ये वीडियो बना रहा हूँ, बट इससे मैं भी पहले देखता था क्या सेफ स्कोर है, उससे आपके माइंड सेट हो जाते हैं। सपोज कीजिए जैसे आपको पता है कि आपको दस में से पाँच नंबर लाने हैं, तो आपका माइंड सेट फिक्स है कि मुझे पाँच से ज़्यादा ही नंबर लाने हैं। एक एग्जाम्पल था। वैसे ही आपको एक अनुमानन, एक सेफ स्कोर बता दूंगा और पिछले साल का कट ऑफ के हिसाब से आप खुद भी अपने हिसाब से सोच सकते हो कि आपको कितना सेफ स्कोर रहना चाहिए, जिसकी वजह से आपको तैयारी करने में भी मन लगेगा और तैयारी करके भी आप अच्छा स्कोर अपना ला सकते हो। ठीक है, तो जितने लोग तैयारी कर रहे हैं अपना सिलेबस कंप्लीट कर लें। सिलेबस कंप्लीट करने के बाद इसको एनालाइज करें। मैं आपको एक ही चीज़ बताता हूँ कि एनालाइज करना बहुत ज़रूरी है। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर उठाओ, मॉक टेस्ट मॉक टेस्ट मत लगाओ, PRACTICE SET उठाओ और उसको देखो कि किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं। स्मार्ट वे में आप तरीका पढ़ाई करो ना। बहुत लोग क्या करते हैं, बस क्वेश्चन पेपर उठाएं और क्वेश्चन पेपर लगाना शुरू कर देते हैं। आपकी तैयारी है ही नहीं, कौन से टॉपिक में कौन से फंसते हैं, तो उसके बाद बोलते हैं मेरा बहुत टाइम लग रहा है। तो सबसे बड़ी बात है कि स्मार्ट वर्क करो, पिछले ट्रैक रिकॉर्ड को देखो, क्या दोनों भर्तियों में रही है, इनका कैसे क्या क्या प्रोसेस था, कितना कट ऑफ था, उस हिसाब से आप देखो। तो मैं आपको बता देता हूँ पहले कि जो पहली भर्ती आई थी, देखिए एक साल के अंदर दो भर्ती आई थी इनकी, इकतालीस हज़ार पाँच सौ बीस, उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ, ये दो भर्ती आई थी, जिसमें मेरे साथ जो कांस्टेबल काम करते हैं उन्होंने भी अपनी स्ट्रेटेजी बताई और उन्होंने बताया कैसे कैसे वो तैयार किया, तो वो भी आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। तो एक ही चीज़ बताता हूँ आपको कि जो सिलेक्शन ले लिए हैं, जो इस डिपार्टमेंट में हैं, उनसे बेटर आपको कोई नहीं बता सकता, चाहे मैं हूँ चाहे कोई और भी यूट्यूब पे बना रहे हैं, जो आप लोग के लिए वीडियो बना रहे हैं, इतना मेहनत कर रहे हैं, तो उनसे बेटर कोई नहीं बताएगा क्योंकि वो खुद इस जॉब में है। ठीक है, इससे पहले का था जो इकतालीस हज़ार पाँच सौ बीस में था, उसमें मेल का जो था दो सौ पंद्रह, ये आपको डी वी पी एस टी में जो बुलाए जाते हैं उनके लिए पहले वो बता देता हूँ, उसके बाद आपको अनुमानन लग जाएगा। और ओ बी सी का था दो सौ चार, एस सी का था एक सौ बहत्तर, एस टी का था एक सौ पैंतीस और फीमेल एक सौ इक्यासी। ये आपका कट ऑफ फाइनल जो मेडिकल के लिए बुलाए जाते हैं उनसे पहले वाला था। ये सब अगर आपका कट ऑफ क्लियर होता था, होने के बाद आप मेडिकल के लिए जाते हो, तो जो फाइनल मेरिट लिस्ट बनी थी उनकी, जनरल का चला गया था दो सौ पच्चीस, ठीक है, ये पहली वाली बार जो भर्ती थी इकतालीस हज़ार पाँच सौ बीस, और ओबीसी का था दो सौ सोलह, एससी का था एक वन एटी सेवन, एस टी का था वन फिफ्टी थ्री और फीमेल का था वन नाइन्टी नाइन है आपका कट ऑफ। ठीक है, इसमें भी जो सेलेक्ट हुए थे कांस्टेबल मेरे साथ काम करते हैं, अठारह बैच के हैं, इनको अठारह बैच मिला था, तो वो मेरे साथ काम करते हैं।
तो वो अपनी स्ट्रेटजी भी बताए थे कि कैसे कैसे पढ़े थे। तो वो भी मैं कोशिश करूँगा इंटरव्यू के थ्रू आप लोग को बताऊँ और लाऊँ। अगर आप कमेंट करोगे कि आप कांस्टेबल के साथ ही सुन, उनके मुंह से ही सुनना चाहते हो, उनकी इंटरव्यू देखना चाहते हो कि कैसे वो तैयारी किए थे, तो आप कमेंट करो तो मैं वीडियो बना दूंगा उस पर। उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ वाली वैकेंसी की डायरेक्ट आपको फाइनल बताता हूँ कि फाइनल मेरिट लिस्ट कितनी बनी थी, उससे आप अंदाज़ा लगा लोगे। और आपको हो सकता है जो अच्छे स्टूडेंट होंगे वो पहले से इसी चीज़ के बारे में सर्च कर लिए होंगे, जो कि लेकिन जो थोड़े नहीं समझ पा रहे हैं उनको जानने की ज़रूरत है। और अभी भी कुछ नहीं बिगड़ा, आप तैयारी। तो जनरल का गया था 193 और ओबीसी का 185, एससी का 159 और एसटी का 131 ये गया था। ये तो हो गई आपकी फाइनल इन सबों की बात, जो पिछले ट्रैक रिकॉर्ड होते हैं आपको ट्रैक रिकॉर्ड के हिसाब से काम करना चाहिए। अब बात करते हैं आपके
खोज रहे हैं या PRACTICE SET खोज रहे हैं तो बता दूं चक्षु प्रकाशन की जो GUIDE बुक है PRACTICE SET है, ये बहुत ही अच्छी है। इसमें आपको प्रीवियस क्वेश्चन पेपर मिल जाएंगे। मैंने और भी बहुत सारी वीडियो में आपको बताया हुआ है। तो ये है चक्षु प्रकाशन की GUIDE बुक। अगर आप इसमें सारे सब्जेक्ट आपको मिल जाएंगे, Hindi, Hindi मैथ्स, रीजनिंग, सारे सब्जेक्ट आपको मिल जाएंगे। आप अगर आपके पास बहुत सारी बुक्स हैं और आप कोई GUIDE बुक खोज रहे हैं तो ये आप देख सकते हैं। इसमें डिपार्टमेंट के बारे में बहुत सारी चीज़ें दी गई हैं, पहले ही बताया हूँ आपको कौन कौन से रैंक होते हैं, कैसे चीज़ें दी गई हैं। तो इनके साथ साथ इनकी PRACTICE SET भी आती है, आप वो भी लगा सकते हो। मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है इसका, आप वहाँ से जाके बाई कर सकते हो। और इनका बहुत ही अच्छा है, इसमें बहुत सारे अच्छे अच्छे क्वेश्चन दिए गए हुए हैं, थोड़ा कम एरर है इस।
बात करते हैं आपके सेफ स्कोर क्या हो सकता है। इसके बीच में कैच है एक, कैच ये है कि आपको चार पाँच तीन से चार साल हो गया, 2019 के बाद से नहीं आया तो चार साल का गैप हो गया है, कंपटीशन बढ़ा है। और ये इतिहास की बहुत बड़ी भर्ती आ रही है इस बार, अंठावन हज़ार के आसपास आ रही है। उससे 20 से 25 लाख खुद भर्ती बोर्ड बोली है कि फॉर्म जाने की उम्मीद है, निगेटिव मार्किंग है ये आपकी। तो इससे आप अंदाज़ा लगा लो कि कंपटीशन ज़्यादा होगा, मतलब जो इकतालीस हज़ार पाँच सौ बीस आई थी उससे थोड़ा सा ऊपर। ये आप पिछले वाले को लेकर मत चलना कि जो कम वाला कट ऑफ था, उससे ज़्यादा जो पहले वाली आई थी उसको ट्रैक रिकॉर्ड लेके चलो, उसके क्वेश्चन देखो, ज़्यादा बेटर है। मैं अपने हिसाब से बता देता हूँ सेफ स्कोर क्या रहेगा। अगर आप इसके आसपास हो तो बिल्कुल अच्छी बात है, नहीं हो तो तैयारी करो, ठीक है। तो 110 से 115 अगर हैं जनरल के, ठीक है, 110 से 15 अगर आपका है जनरल का लिए तो आप सेफ स्कोर में हो। और डेढ़ सौ में से तो आप जनरल में सेफ हो, इतना मान सकते हो कि इसके आसपास एकदम आप सेफ हो। ओबीसी में थोड़ा दो चार क्वेश्चन कम कर लो, समझ रहे हो। 105 से 108 के आसपास हैं आप ओबीसी में। क्वेश्चन के बारे में बता रहा हूँ कि इतना क्वेश्चन अगर आपका सही हो रहा है टोटल में से, एक सौ डेढ़ सौ में से, तीन सौ मार्क्स में से, तो आप सेफ हो। 90 से पंचानवे क्वेश्चन आपके सही हो रहे हैं एससी के लिए, ठीक है, और 85 प्लस कम से कम एसटी के लिए। 85, देखिए एक चीज़ और बता दे रहा हूँ कि ये जो जनरल, ओबीसी, एसटी, एससी, मैं खुद जनरल कैटेगरी का हूँ, इन सबों से कोई वो डिसाइड नहीं होता, बस इनके नंबर्स कम आते हैं, तैयारी इनको पूरी करनी पड़ती है। ऐसा नहीं है कि इनको कोई सब्जेक्ट नहीं पढ़ना पड़ेगा या फिर कोई पोर्शन नहीं पढ़ेंगे तो काम चल जाएगा, ये भी आपके साथ उतनी ही तैयारी करते हैं।
ठीक है, बट इनको थोड़ी छूट दी गई है, जिसकी वजह से अगर कम नंबर भी रहता है तो इनका सिलेक्शन हो जाता है। तो ये आप दिमाग से निकाल दो कि आप तैयारी ये हमसे कम करते हैं या फिर ऐसा कुछ भी, ठीक है। मेरे साथ खुद कांस्टेबल है, वो तैयारी वो लोग पूरा करते हैं, जैसे आप पढ़ते हैं वैसे ही पढ़ते हैं। और ये ये भी डेढ़ सौ में से एक सौ बीस, एक सौ तीस टच करने की कोशिश करते हैं, समझ रहे हैं आप। तो कोई ऐसा नहीं होता है, सब चाहता है, किसी को नहीं पता कि मेरा नंबर कहाँ कट सकता है, कौन सा सही होता है कौन सा नहीं। और फीमेल स्टूडेंट जो हैं उनके लिए 95 प्लस क्वेश्चन आपके सही होने चाहिए। तो ये था जनरली जो आपका बेसिक होता है, उसके बारे में मैंने बता दिया। मैंने ऑलरेडी एक वीडियो डाल रखा है, वो भी आप देखिए। बहुत सारे आप लोग के लिए धीरे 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 कांस्टेबल की वीडियो ला रहा हूँ। तो भाई चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, सपोर्ट करो। इतनी मेहनत से आप लोग के लिए वीडियो बना रहा हूँ, क्या मिलेगा मुझे? कुछ नहीं, बस आप चैनल के साथ जुड़े और अच्छा सा अच्छा कमेंट करें। आपका सिलेक्शन होगा, जैसे यूपीएसआई में बहुत लोगों का सिलेक्शन होता है, कमेंट किया। मेरा ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है चैनल को, एक साल ही हुआ चैनल को, तो इसलिए जो नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें। इंस्टाग्राम पे आप जुड़ सकते हो मेरे साथ, पर्सनली बात कर सकते हो। इंस्टाग्राम पे मैंने आईडी दे दे रहा हूँ, उससे आप जनरली जुड़ सकते हो। तो आई होप आपको जानकारी अच्छी लगी होगी, और अच्छी लगी है तो अच्छे से कमेंट कर देना, ठीक है। मिलते हैं किसी और वीडियो में दोस्तों। जय।